दोस्तों दोस्तों एग्ज़ाम बिल्कुल आपके सर पे है, एग्ज़ाम बिल्कुल आपके करीब है। अब वो वक्त नहीं रहा कि आप इस पर्पज़ से पढ़ें कि हमें ज्ञान प्राप्त हो, आप इस पर्पज़ से पढ़ें कि हमें इसका नॉलेज हो। अब आपको इस पर्पज़ से पढ़ना है, इस उद्देश्य से पढ़ना है कि परीक्षा में नंबर कैसे हासिल हो जाए, परीक्षा में अंक कैसे ज़्यादा से ज़्यादा प्राप्त हो जाए। ठीक है, तो इसी क्रम में मैं आपको कुछ प्रश्न बता रहा हूँ जो मोस्टली रिपीटेड हैं। अगर आप उन प्रश्नों को पढ़ लेते हैं तो इस बात की मेरी गारंटी है कि आपसे प्रश्न छूटेगा नहीं, वो भी किस स्थिति में, अगर आप लिखना चाहें तो। तो आपको वो प्रश्न बताने से पहले आपको एक चीज़ प्रॉमिस करनी होगी कि आपको प्रश्न अटैम्प्ट करना है। देखिए, एज it is किस फॉर्मूले से प्रश्न आएगा ये आपको कोई नहीं बता सकता, लेकिन हाँ, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि किस बिंदु से प्रश्न आएगा, आप उस बिंदु को पढ़िए और उससे संबंधित जो भी प्रश्न आए उसी जवाब को लिखिए। तो सबसे पहले आइए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ और यूनिट वाइज बताता हूँ कि किस यूनिट से आपको क्या पढ़ना है। बात कर रहे हैं हम लोग knowledge and curriculum paper first की। तो किस यूनिट से आपको कौन से दो क्वेश्चन पढ़ने हैं उसको पढ़िए और उससे संबंधित जो भी प्रश्न पूछे आपको लिखना है। उत्तर भी मैं बताऊंगा, पहले आइए प्रश्न देख लेते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं नॉलेज एंड curriculum के आखिरी यूनिट यानी कि पांचवें यूनिट से। पांचवें यूनिट में बस एकमात्र टॉपिक है आपका, वो है लक्ष्य और उद्देश्य में अंतर, difference between aims and objectives. अब देखिए, मैं आपसे कह रहा हूं कि आप एम्स और ऑब्जेक्टिव्स में अंतर, अंतर को पढ़ लीजिए, समझ जाइए। अब कोई ज़रूरी नहीं है कि इसमें अंतर ही पूछे, आपसे बस ये पूछ सकता है कि आप उद्देश्य से क्या समझते हैं, what do you mean by objectives. आपसे बस ये पूछ सकता है कि आप एम्स से क्या समझते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कि अगर आप एकमात्र क्वेश्चन पढ़ लें कि लक्ष्य और उद्देश्य में क्या अंतर है, तो कुछ भी पूछे आप उसे ज़रूर लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि नहीं, लिखना आपको पड़ेगा, लिखना आपको ज़रूर पड़ेगा। और नंबर आपको इस बात पे नहीं मिलता कि आपने पूरे साल कितनी पढ़ाई की है, नंबर इस बात पे मिलेगा कि आपने एग्ज़ाम्स में क्या लिखा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि नौ पहले पेपर के नॉलेज एंड curriculum के पाँचवें यूनिट से आप एकमात्र क्वेश्चन पढ़ के जाइए, वो क्या है, लक्ष्य और उद्देश्य में अंतर, difference between objectives and aims. और अगर इससे संबंधित पूछता है तो आपको इसी में से जवाब बना के लिखना पड़ेगा, लिखने का काम आपका। और दूसरा दोस्तों, शिक्षक का महत्व। अब शिक्षक के महत्व में क्या आएगा, शिक्षक का महत्व पाठ्यक्रम निर्माण में, शिक्षक का महत्व शिक्षा के उद्देश्य प्राप्त करने में, शिक्षक का महत्व शिक्षा के लक्ष्य प्राप्त करने में। तो शिक्षक के जो भी महत्व हैं वो बिल्कुल समान होंगे, एक जैसे होंगे, और इसको आप स्व इच्छा लिख सकते हैं, भले आप कुछ नहीं पढ़े हैं तब भी आप लिख सकते हैं। तो ठीक है, आप ये प्रश्न अपने ध्यान में रखिए कि आपको ये दो प्रश्न पढ़ने हैं। पहला कि आपको एम्स और ऑब्जेक्टिव्स में डिफरेंस पढ़ना है। अब इसमें से अगर एम्स पूछता है तब भी आपको लिखना है, ऑब्जेक्टिव्स पूछता है तब भी लिखना है। मैं हर एक यूनिट पे इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर बताऊंगा, बनाऊंगा, अगले वीडियो में बनाऊंगा, ठीक है, स्पेशली बनाऊंगा, मतलब सेपरेट वाइज पांचवें यूनिट के इन दो क्वेश्चंस के आंसर मैं बनाऊंगा, आप उसको देखिएगा। लेकिन आपको स्वयं पहले इस चीज़ों को तैयार करना है, कुछ वर्ड पावर कलेक्ट कर लेना है कि चलो भाई इसके बारे में पूछेगा तो मैं क्या लिखूंगा, ठीक है। तो पाँचवें यूनिट की बात ये हो गई। अब बात करते हैं दोस्तों चौथे यूनिट पे। चौथा यूनिट आसान सा यूनिट, हर साल रिपीटेड ही क्वेश्चन पूछता है पाठ्यक्रम के बारे में। अब इसमें पाठ्यक्रम में क्या पूछ सकता है, पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत पूछ सकता है, पाठ्यक्रम के प्रकार और पाठ्यक्रम के उद्देश्य। इस पे वीडियो ऑलरेडी बनी बन चुकी है, मैं आपको दिखा दूं। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, एक मिनट। अब देखिए पाठ्यक्रम के अर्थ परिभाषा पे भी आपको यहाँ पे वीडियो मिल जाएगा, ठीक है, पाठ्यक्रम इंग्लिश में भी मिल जाएगा और आपको पाठ्यक्रम के प्रकार पे भी मिल जाएगा। बहुत ही आसान है। देखो जो चौथा यूनिट है ना वो बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको इस फोर्थ यूनिट में आपको पढ़ना क्या है, पाठ्यक्रम के उद्देश्य, निर्माण और सिद्धांत। मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, उसमें इसको एक्सप्लेन कर दूंगा वेरी शॉर्ट में, ताकि समझ जाइए। इससे पहले वाले में थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बनाया गया था क्योंकि ये पहले नॉलेज के पर्पज़ से बनाया गया था। तो आपको बस फोर्थ यूनिट में क्या पढ़ना है, पाठ्यक्रम के उद्देश्य, निर्माण के सिद्धांत और इसके प्रकार, ओके। और पाठ्य पुस्तक की विशेषता, इसको आप पढ़िए मत, मैं तो कहूँगा मत पढ़िए। एक अच्छे नोटबुक की क्या इंपॉर्टेंस होती है, क्या विशेषता होती है, आप इसको स्वयं लिख सकते हैं। इसकी वीडियो ऑलरेडी बनी बन जा चुकी है, वो भी आप देख सकते हैं। और एक और टॉपिक है पाठ्य पुस्तक और पाठ्यचर्या में अंतर, इसकी भी वीडियो बनी है, ठीक है, इसको भी आप इजीली लिख लेंगे। अगर आप केवल पाठ्यक्रम पढ़ लें तो आप आसानी से पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या में अंतर लिख सकते हैं। और पाठ्यपुस्तक की विशेषता आपसे अगर पूछता है कि एक अच्छे पाठ्यपुस्तक की क्या विशेषता है, एक अच्छे नोटबुक की क्या विशेषता होगी, या फिर ये सवाल पूछ दे कि शिक्षक का क्या महत्व है पाठ्यपुस्तक में, आप आसानी से लिख सकते हैं। मतलब इन्हीं बिंदुओं से आपके प्रश्न बनाए जाते हैं एग्जाम्स में। आपको पढ़ना क्या है, पाठ्यक्रम के उद्देश्य, प्रकार और निर्माण के सिद्धांत, जो कि वीडियो ऑलरेडी बनी जा चुकी है। फिर से कह रहा हूँ कि सेपरेट वीडियो बनेगी इन तीन पॉइंट्स पे, आज ही के दिन ये वीडियो अपलोड होगी। तीसरे यूनिट की बात करते हैं, समाजशास्त्र। समाजशास्त्र क्या है भाई? समाज का वैज्ञानिक अध्ययन, ठीक है, scientific scientific study of a society समाजशास्त्र कहलाता है। इसकी अर्थ परिभाषा, इसकी प्रकृति, इसके उद्देश्य। उद्देश्य में बहुत आसान है दोस्तों, समाज को अच्छा बनाना, समाज में उपयुक्त बुराइयों को दूर करना, ठीक है, समाज को बेहतर बनाना, ये सारी चीज़ें समाजशास्त्र के अंदर आ जाएंगी, समाजशास्त्र की शिक्षा में। और दूसरा राष्ट्रीय एकाकीकरण और अंतर्राष्ट्रीय अवबोध, इस पर भी वीडियो है। राष्ट्रीय एकाकीकरण का मतलब क्या होता है कि हर एक राष्ट्र, एक राष्ट्र में एकता की भावना होना, हम की भावना होना, भारतीयता की भावना होना। और अंतर्राष्ट्रीय का मतलब पूरे दुनिया में एक दूसरे देश के पीछे के प्रति मित्रता का, का संबंध होना, बंधुता होना, इस पे भी वीडियो है, मैं आइए आपको दिखा दूं। मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय अवबोध, इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, राष्ट्रीय एकाकीकरण और समाजशास्त्र की उपयोगिता, इस पे आपको वीडियो मिल जाएगी। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, यूनिट पेपर वन यूनिट थ्री में देखिए, वो वीडियो आपको वहीं मिल जाएगी। फिर से मैं एक और वीडियो बना दूंगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। लेकिन मैं बस आपसे ये कह रहा हूँ कि आप इन तीन बिंदुओं को पढ़ के जाइए। कौन सा? अंतर्राष्ट्रीय अवबोध, राष्ट्रीय एकाकीकरण और समाजशास्त्र का अर्थ, परिभाषा और उपयोगिता। ओके दोस्तों, ये हो गई बात तीसरे यूनिट की। अब आइए बात करते हैं दूसरे यूनिट में आपको क्या पढ़ना है। दूसरे यूनिट में दोस्तों, दूसरा यूनिट मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट और सबसे आसान यूनिट, बहुत ही इजी प्रेडिक्ट कर सकते हैं आप। और दूसरा यूनिट ऐसा है कि इसी से सेक्शन सी में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन होगा ना, I can bet on that, challenge कर सकता हूँ कि वो एक क्वेश्चन सेक्शन सी का यूनिट सेकेंड से होगा। अब इसमें क्या पढ़ना है आपको? गांधी जी, स्वामी विवेकानंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, अरविंद घोष, इनको छोड़िए, अब वक्त नहीं है इनको स्पेशली पढ़ने की। आप एकमात्र सवाल पढ़िए, शिक्षा दर्शन। शिक्षा दर्शन में सबने समान आपके सिद्धांत बताएं, सबने एक समान उद्देश्य बताएं, सबने एक समान विशेषताएं बताई शिक्षा दर्शन के बारे में। मैं वो भी वीडियो अपलोड है, मैं आपको दिखा दूँ, एक मिनट दोस्तों। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आएंगे तो आपको ये एक वीडियो मिलेगा जिसमें सभी विवेकानंद, गांधी जी, रविन्द्रनाथ टैगोर और महाराज सॉरी अरविंद घोष जी, सबके शिक्षा दर्शन की समान बातों को मिलाकर एक वीडियो बना दी गई है। आपको ये वीडियो देख लेना है, ठीक है। तो दूसरे यूनिट में आपको क्या पढ़ना था? दूसरे यूनिट में पढ़ना था आपको दोस्तों इन चार विद्वानों के, के शिक्षा दर्शन। और अब चारों के अलग अलग नहीं पढ़ना है, टाइम नहीं है, बंद करिए इसको। शिक्षा दर्शन पढ़िए, मात्र उसकी विशेषता पढ़िए, उसका सिद्धांत पढ़िए। और आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, यथार्थवाद और प्रयोजनवाद, ये चार इंपॉर्टेंट तो हर साल पूछे जाते हैं। मैं माफ़ी चाहता हूँ अभी तक इस पे वीडियो नहीं बना। एक्चुअल में इस पे वीडियो मैं सोच रहा हूँ चारों का कॉमन वीडियो बन जाए, अन्यथा दो का तो बनेगा ही बनेगा। आज ही आपको इन चारों पे वीडियो मिल जाएगी। आ, उम्मीद करता हूं कि आप ये पढ़ चुके होंगे, अगर नहीं पढ़े तो प्लीज़ पढ़ लीजिएगा। वैसे मेरे चैनल पे आज ये वीडियो अपलोड हो जाएगी, अभी तक अपलोड नहीं हुआ। तो यूनिट टू में केवल शिक्षा दर्शन पढ़िए। इस सबने समान उद्देश्य दिए, सबने समान सिद्धांत दिए, सबने समान शिक्षा की विशेषताएं बताई, ठीक है। और यूनिट टू में इन चार बिंदुओं को आप पढ़िए बस। अब बात करते हैं यूनिट फर्स्ट की। यूनिट फर्स्ट में बहुत चीज़ें पढ़ना है। यूनिट फर्स्ट का थोड़ा सा व्यापक है। इसमें पहली चीज़ें क्या है, आपको शिक्षा के बारे में थोड़ा जानना है, शिक्षा की अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य क्या है। और दूसरा बौद्धिक शिक्षा, उपनिषद शिक्षा, वैदिक शिक्षा, इस्लामिक शिक्षा और विद्या और अविद्या, इन सारे चीज़ों को पढ़ना है। आप बिल्कुल मत घबराइए। आपको क्या करना है, सिंपल आप कोई दो पढ़ लीजिए, मैं सिंपल सी बात कहता हूँ, आप एक काम करिए, बस आप शिक्षा के परिभाषा, अर्थ, उद्देश्य, प्रकृति पढ़ लीजिए और बौद्धिक शिक्षा और वैदिक शिक्षा, इन दो बिंदुओं को पढ़ लीजिए। और विद्या अविद्या में छोटा सा डिफरेंस है, वो आप देखिए, मैं उसके वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो आप यूनिट फर्स्ट में एक काम करिए, शिक्षा के अर्थ, परिभाषा, इसकी बेसिक चीज़ें और बौद्धिक शिक्षा और वैदिक शिक्षा, इन दो शिक्षाओं के बारे में पढ़ लीजिए। मैं वीडियो वैसे अपलोड करूंगा, बस ये पढ़िए, यकीन मानिए आपके पास इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आपके पास इतने वर्ड पावर आ जाएंगे, आपके पास इतना इस पूरे सब्जेक्ट्स के बारे में इतनी जानकारी हो जाएगी कि आप कोई भी क्वेश्चन छोड़ेंगे नहीं, इस बात की गारंटी मेरी है। हाँ, एक चीज़ मैं और रिपीट कर दूं दोस्तों, मैं ये बिल्कुल कोई भी नहीं कह सकता कि आपसे सवाल यही पूछा जाएगा कि शिक्षा के उद्देश्यों का वर्णन कीजिए, नहीं, सवाल कुछ भी पूछ सकता है। सवाल केवल एकमात्र ये पूछ सकता है, जैसे यूनिट फर्स्ट की बात करें, सवाल बस ये पूछ सकता है कि शिक्षा को परिभाषित कीजिए, शिक्षा के अर्थों पे प्रकाश डालिए। सवाल कुछ, सवाल किस भाषा में पूछता है ये कोई नहीं बता सकता, लेकिन हाँ इससे संबंधित ही सवाल आएंगे। आपने जो कुछ भी पढ़ा है आप उतार दीजिए। और इसके अलावा कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो ना आपकी सीरीज में होंगे ना आपकी बुक में होंगे, जैसे शिक्षा एक निवेश है, प्रकाश डालिए। अब ये आपको स्वयं अपनी विवेक से आंसर देना है। पहले आप शिक्षा का परिभाषा लिखेंगे, उसके बाद शिक्षा एक निवेश है। निवेश का मतलब क्या है? इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट वो चीज़ होती है जो आगे चल के काम देती है। तो कुछ सवालों के जवाब आपको अपने विवेक से देने हैं। मैं वही कह रहा हूँ, आप यूनिट फर्स्ट से शिक्षा के बारे में पढ़िए, ठीक है, शिक्षा की थोड़ी बहुत जानकारी और बौद्धिक शिक्षा और वैदिक शिक्षा के बारे में जानिए। वैदिक शिक्षा और उपनिषद शिक्षा बहुत सिमिलर है, मैं वीडियो बना के समझाऊंगा, ठीक है। तो आप जब ये पढ़ लेंगे, इससे संबंधित सारे सवाल आप हल कर लेंगे, इसकी गारंटी मेरी है। अगर आपने ये पढ़ लिया तो इसमें तो कुछ कहना ही नहीं है, आप तो स्वयं इस बात की गारंटी देंगे कि अगर आपने इन चारों को पढ़ लिया तो आप स्वयं इस सवालों को कर सकते हैं। और मैंने जो वीडियो डाला है शिक्षा दर्शन, सबका मिला के आप वो पढ़ लेते हैं, यूनिट टू से पूछे गए हर एक सवाल आप कर लेंगे, इसकी गारंटी मेरी है। आप यूनिट थर्ड में अगर समाजशास्त्र की और परिभाषा की वीडियो देख लेते हैं और राष्ट्रीय एकीकरण और अंतर्राष्ट्रीय एकीकरण पढ़ लेते हैं, यूनिट थर्ड से पूछे गए हर सवाल के जवाब आप दे देंगे, इस बात की भी गारंटी है, ठीक है। लेकिन जवाब देना पड़ेगा। अब एग्जैक्ट मैं नहीं कह सकता कि क्या पूछता है, ठीक है। राष्ट्रीय एकीकरण से का महत्व पूछ देगा, राष्ट्रीय एकीकरण की, की व्याख्या पूछ देगा, बात एक ही हो गई। जब आप राष्ट्रीय एकीकरण की मेरा वीडियो देखेंगे, बात बिल्कुल एक ही है, लेकिन हाँ इससे संबंधित जो भी प्रश्न आए आपको लिखना पड़ेगा और इसी संबंधित सवाल आएंगे। चौथे यूनिट में दोस्तों पाठ्यक्रम, पाठ्य पुस्तक और पाठ्यचर्या में अंतर। पाँचवें यूनिट में लक्ष्य उद्देश्य में अंतर याद करिए और शिक्षक का महत्व में कुछ भी पूछ सकता है कि शिक्षक का क्या महत्व है उद्देश्य की प्राप्ति में। तो बस इन बिंदुओं को पढ़िए। और अब मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे मैंने पाँचवें में ये दो पॉइंट रखे, इस सब पे मैं आंसर्स जल्दी वीडियो को अपलोड कर रहा हूँ, इसलिए इस वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करेंगे।
आपको पढ़ना है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप अपना एक एक मिनट, एक एक सेकेंड प्रोडक्टिव बनाइए। बहुत हो गई बातें, बहुत हो गई रिसर्च, अब जो भी चीज़ें हैं इन प्रश्नों को पढ़िए, समझिए, रटना नहीं है, लिखना भी नहीं है, बस समझना है, हेडिंग याद रखना है, पॉइंट याद रखना है और एग्जाम में छाप कराना है। ओके, लिखना है, ज़रूर लिखना है। इससे संबंधित जो भी प्रश्न आए, जो भी इससे संबंधित आपको जानकारी है वो पेपर पे उतार के आ जाना है, ठीक है, समझ आ गई। अब मैं आंसर्स अपलोड करता हूँ, ठीक है। इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइए, और मैं आंसर्स प्रिपेयर कर रहा हूँ और जल्द अपलोड कर रहा हूँ। आप तब तक स्वयं भी पढ़ सकते हैं, किसी दूसरे यूट्यूबर से भी पढ़ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ आप इससे संबंधित अगर सवाल आए तो लिखिएगा ज़रूर, मैं फिर से रिपीट करूँ, लिखना पड़ेगा। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।